नमस्कार दोस्तों, आपके साथ एक बार फिर मैं हाजिर हूँ देश विदेश की खबरों के साथ। नया मोड़ लेने वाला है यूक्रेन युद्ध। जी हाँ, यूएस के चलते फंस गया है रूस और भारत के भारत उसे ऐसे मदद की है। जी हाँ, आपको आइए विस्तार से खबर के बारे में बताते हैं। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने बुधवार को भारत यूक्रेन के जार्जोपिया परमाणु संयंत्र के आसपास सामान्य बनाने का प्रयास किया है। मास्को और कीव के बीच खाद्यान्न समझौते में एक बार मदद की है। जी हाँ, आपको बता दें पिछले 10 महीने से ज़्यादा समय जारी यूक्रेन युद्ध अब नया मोड़ लेने वाला है। इसकी वजह बताई जा रही है यूक्रेन को अमेरिका द्वारा दी गई ताज़ा मदद। दरअसल अमेरिका ने हाल ही में यूक्रेन को अपनी एल्गोरिदम हथियार प्रणाली उपलब्ध कराई थी, जो रूस के लिए मुसीबत बनी हुई है। रूसी मिसाइलें अब हवा में ही मारकर गिराई जा रही हैं। इस प्रणाली की तैनाती के कारण यूक्रेन युद्ध रूस के खिलाफ बड़ा मोड़ लेने को तैयार है। जी हाँ, विशेषज्ञों की माने अब यूक्रेन भी रूस पे हमले कर सकता है। फिलहाल युद्ध के समाप्त होने के आसार नजर नहीं आ रहे हैं। इसको लेकर पूरे यूरोप में खाद्य और ऊर्जा को लेकर चिंता बनी हुई है। वहीं दूसरी ओर चीन हिंद प्रशांत क्षेत्र में अपना कद बढ़ा रहा है, जो नए संकट को जन्म दे सकता है। दरअसल विदेश मंत्री सुब्रमण्यम जयशंकर की साइप्रस और ऑस्ट्रिया की यात्रा चल रही है। इस सप्ताह भर की यात्रा के दौरान उन्होंने यूक्रेन का मुद्दा खूब उछाला और यात्रा के दौरान यह स्पष्ट हो गया कि यूक्रेन अब रूसी हमले को उलटने में सक्षम है। हालाँकि यूक्रेन से मिल रही कड़ी टक्कर के बीच रूस खामोश नहीं बैठने वाला है। रूस अब यूक्रेन के कब्जे के लिए क्षेत्र डोनबास और लुहांस्क को बचाने के बड़े पैमाने पर जवाबी कार्रवाई शुरू कर सकता है। अमेरिका एल्गोरिदम स्टैंड ऑफ हथियार प्रणाली के लंबी दूरी आर्टिलरी गन की निर, निरंतर आपूर्ति कारण रूस फंसता हुआ नजर आ रहा है। ऐसी एक संभावना है कि यूक्रेन मौजूदा युद्ध को रूसी क्षेत्र की तरफ ले जा सकता है, जिससे राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। खुद रूस का कहना है कि उसके नियंत्रण वाले दोनेत्स्क क्षेत्र को यूक्रेन के रॉकेट हमले से उसके तिरसठ सैनिक मारे गए। इन सब के बीच यूरोपीय देश हुए परेशान। आइए अपनी यात्रा के दौरान विदेश <clears throat> मंत्री एस जयशंकर ने वियना में आईएईए के डीजी राफेल ग्रोसी के अलावा साइप्रस ऑस्ट्रियाई लीडरशिप, बल्गेरिया राष्ट्रपति, चेक और स्लोवाक के विदेश मंत्रियों से मुलाकात भी की। यहाँ समझा जाता है कि पूर्वी यूरोपीय लीडरशिप के साथ उनकी बातचीत के दौरान यह काफ़ी स्पष्ट हो गया था कि यूक्रेन युद्ध जारी रह सकता है और यूरोप में इसको लेकर अस्थिरता बढ़ती जा रही है। यूरोपीय देशाओं देश के नेताओं ने जयशंकर से बातचीत करके उनका रुख जाना, भारत का रुख समझने की कोशिश की। इसके दौरान यह पता चला कि साइप्रस, ऑस्ट्रिया, चेक और स्लोवाक के विदेश मंत्रियों ने जयशंकर के बयान से भारत के रुख को बखूबी समझा है। जी हाँ, चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर की लंबी एलएसी पर चीनी पीएलए ने अपने क्षेत्र की रक्षा करने के भारत की मजबूत दृढ़ता की भी सराहना की थी। साथ ही यूरोपीय विदेश मंत्रियों ने माना, पिछले सात दशकों में रूस के साथ भारत के पुराने संबंध रहे हैं और भारत हर कदम पर रूस की मदद करता आया है। इन संबंधों में यूक्रेन पर आक्रमण के कारण मामूली समय में खत्म नहीं किया जा सकता। दरअसल आपको बता दें, तथ्य यह है कि 60-70 परसेंट अधिक भारतीय हथियार, हार्डवेयर, गोला बारूद रूसी मूल के हैं। जी हाँ, दोनों दोस्तों दोनों दोस्तों के बीच ये दशकों से घनिष्ठ संबंध रहे हैं। ये संबंध ऐसे समय पर थे जब पश्चिमी देशों ने अमेरिका के नेतृत्व में भारत के पश्चिमी और उत्तर विरोधी पाकिस्तान पर अपना दांव लगाने का फैसला किया था। सीमा पार आतंकवाद को देखते हुए भारत पाकिस्तान से उत्तर में चीन के क्षेत्रीय खतरे का सामना कर रहा है। इसलिए भारत के पास अपनी विरासत को जारी रखने के अलावा कोई विकल्प नहीं है, क्योंकि हथियार प्रणालियों को एक न एक दिन बदला नहीं जा सकता, बल्कि इसमें दशकों लगते हैं। निकोसिया और वियना में राजनयिकों के अनुसार एस जयशंकर के समकक्षों और वरिष्ठ नेतृत्व में नरेंद्र मोदी सरकार द्वारा भारतीय अर्थव्यवस्था के विस्तार को लेकर साथ साथ कोविड वैश्विक महामारी से लड़ने के लिए भी उनकी तारीफ की है। उन्होंने न केवल आबादी के टीकाकरण बल्कि दुनिया के प्रभावित देशों के टीके प्रदान करने के लिए उठाए गए कदमों की भी सराहना की कि भारत जिस तरह से देश विदेशों को कोरोना के टीके पहुंचाए और उन्हें दम दम पे रूस की मदद की। और आइए जानते हैं कि भारत ने रूस की ऐसी कैसी मदद की। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने बुधवार को कहा कि भारत ने यूक्रेन के जपोरिजिया परमाणु संयंत्र के आसपास स्थिति का सामान्य बनाने को प्रयास किया और मास्को और कीव के बीच खाद्यान्न समझौते में मदद की। ऑस्ट्रिया के डाई प्रेस को दिए गए साक्षात्कार में जयशंकर ने यूक्रेन संकट के बारे में एक बार जवाब की स्थिति को सामान्य बनाने में योगदान देने की तैयारी का संकेत दिया। रूस ने भारत द्वारा सस्ती ऊर्जा दर पर खरीदी में जुड़े सवाल पर पूछे जाने पर उन्होंने कहा, वह इस बात को राजनीतिक रूप नहीं देना चाहते, गणितीय रूप से खारिज करते हैं, भारत युद्ध का फायदा उठा रहा है। उन्होंने कहा, रूस यूक्रेन युद्ध के कारण तेल की कीमतें दुगनी हो गई हैं, तेल बाजार पर ईरान पर लगे प्रतिबंध और वेनेजुएला पे होने वाले घटनाक्रमों पर भी असर पड़ सकता है। जी हाँ, हम आपकी राय जानना चाहेंगे कि क्या भारत अब रूस की मदद जो है करने से ये युद्ध कहाँ तक और जा सकता है या ये युद्ध कितनी और गंभीरता को ले सकता है, भारत में इसकी अहम रोल क्या होगी और इन सब का वैश्विक प्रभाव क्या पड़ रहा है। आप कमेंट के माध्यम से हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए और कमेंट के माध्यम से हमें सुझाव दीजिए कि आगे क्या हो सकता है।